तो इस बार के फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज में दो तीन स्मार्टफोन ऑर्डर किए थे, उन सबका मैं वीडियो बना चुका हूँ। S twenty three S twenty three fan edition एक अमेजन के great Indian day festival sale में भी एक स्मार्टफोन मैंने ऑर्डर किया था, जो अब जाके डिलीवर हुआ है। एंड यहाँ पर सैमसंग का ही डिवाइस है। अब सैमसंग का कौन सा डिवाइस है अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर तो हमको अनबॉक्सिंग करने का मौका मिल जाता है। तो यहाँ पर अंडर फिफ्टीन थाउजेंड जो बेस्ट डील देखने के लिए मिल रहा था सैमसंग की तरफ से, मैंने रिकमेंड भी किया था, अगर जिनको लेना है C M F phone one एक मैंने रिकमेंड किया था, मैंने अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रिकमेंड किया था। सैमसंग का गैलेक्सी M35, ये वाला जब डिवाइस लॉन्च हुआ था दो तीन महीने पहले, तो ये सोलह सत्रह हज़ार के ऑलमोस्ट ऑफर्स वगैरह लगा के अठारह हज़ार के आसपास का देखने के लिए मिल जाता, तो बीस हज़ार में लॉन्च हुआ था। एंड सिमिलर है, एकदम एग्जैक्टली सिमिलर है जो सैमसंग का ए थर्टी फाइव था, ए थर्टी फाइव से सिमिलर स्पेक्स आपको देखने के लिए मिलता है। जो बिल्ड क्वालिटी था ए थर्टी फाइव का वो ज़्यादा बेटर था, बट यहाँ पर आपको पूरा ही प्लास्टिक बिल्ड देखने के लिए मिलता है। बट सैमसंग के ए थर्टी फाइव में एंड ए फिफ्टी फाइव में जो सबसे ज़्यादा प्रीमियम जो प्रोटेक्शन था, ग्लास का जो प्रोटेक्शन था, गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस, जो कि आपको S twenty three fan edition में भी देखने के लिए नहीं मिलता, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। एंड आप सोचो ये अंडर फिफ्टीन के वाला डिवाइस है। एक दिक्कत ये है कि यहाँ पर आपको थाउजेंड रुपीज़ अलग से खर्चा करके एक चार्जर लेना होगा, क्योंकि बॉक्स में तो सैमसंग कुछ नहीं देता है। बट अगर आपको ओरिजिनल चार्जर लेना है सैमसंग का ट्वेंटी फाइव what का पीडी लेना, बहुत सारे फेक चार्जर्स देखने के लिए मिलता है अमेजन में। मैंने एक अच्छे चार्जर का जो original twenty five watt PD charger है उसका लिंक डाला हुआ है, वो जाके चेकआउट कर लेना। अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस में खाली आपको स्मार्टफोन देखने के लिए मिलता है। एंड मुझे इसके इन हैंड फीलिंग ना अच्छी लगी। ये इतना ज़्यादा हाथों में चुभता नहीं है। मेरा जो सैमसंग का S twenty three fan edition है वो मेटल फ्रेम के साथ हाथों में ज़्यादा चुभता है, बट यहाँ पर क्योंकि कर्व देखने के लिए मिलता है एंड इसकी जो प्लास्टिक की क्वालिटी है यहाँ पर ये पूरा मैट फिनिश में देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट के स्मजेस नहीं आते हैं। एंड इन हैंड फीलिंग इसकी अच्छी है। इवन जो फ्रंट में जो बेजल्स भी आपको देखने के लिए मिलता है ना, मैं ये कहना चाहूँगा इसका जो बॉटम का जो चिन्ह है ये S twenty three fan edition से भी कम देखने के लिए मिलता है एंड सिमेट्री बेटर देखने के लिए मिलती है। तो इन हैंड फीलिंग इसका अच्छा है। ये थोड़ा सा भारी स्मार्टफोन है तो 220 ग्राम के अराउंड है, बट मुझे इतना ज़्यादा पता नहीं चला। तो यहाँ पर इन हैंड फीलिंग मुझे S twenty three fan edition से भी थोड़ी सी बेटर लगी एंड पूरा प्लास्टिक बिल्ड देखने के लिए मिलता है। अगर एक कमी निकालना हो तो मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा पुराने जो डिज़ाइन होते थे फ्रेम के साथ एक ब्लैक बॉर्डर अलग से देखने के लिए मिलता है एंड वो जो ब्लैक बॉर्डर की जो प्लास्टिक की क्वालिटी है ना वो बहुत ज़्यादा चीप है। सैमसंग ये पहले भी यूज़ करता था, अभी भी इन्होंने छोड़ा नहीं है। उसके ऊपर डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, तो फ्रेम के साथ इन्फ्यूज नहीं है। मैं उतना डिमांड भी नहीं कर रहा हूँ फ्रेम के साथ इन्फ्यूज वाला डिस्प्ले, बट ये जो ब्लैक बॉर्डर है ये अगर मैट फिनिश में होता तो और ज़्यादा थोड़ा सा प्रीमियम फील होता है। खाली ये चीज़ जो है डिज़ाइन में ये मुझे बहुत ज़्यादा चीप फील होता है। अभी सैमसंग का ये अंडर फिफ्टीन के डिवाइस तो है, बट यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने के लिए मिलते हैं। हैप्टिक फीडबैक तो बेकार है, मैं एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था, बट डुअल स्टीरियो स्पीकर्स आपको डॉल्बी एटमॉस का सर्टिफिकेशन देखने के लिए मिलता है। इक्वलाइजर भी है, तो आप कस्टम इक्वलाइज करके जो है साउंड प्रोफाइल जो है अपना बना सकते हैं। डिस्प्ले के रिगार्डिंग बात करते हैं तो 6.6 इंच का डिस्प्ले। अगर आपको कोई भी एक्सेसरीज चाहिए, इसका टेम्पर ग्लास, अच्छे back covers, ultra clear screen protector की वीडियो आ जाएगी, skins and ultra clear screen protector, camera lens protector, ये सारे एक्सेसरीज का वीडियो आ जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, एक्सेसरीज आ रहे हैं, ऑन the way है, मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। तो डिस्प्ले का मैं बता रहा था आपको, तो 6.6 इंच का आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है। ये सुपर एमोलेड डिस्प्ले 120 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलता है। एचडीआर की सर्टिफिकेशन कुछ है नहीं एंड पीक ब्राइटनेस का कुछ अता पता है नहीं, बट जो हाई ब्राइटनेस या आउटडोर ब्राइटनेस है वो आपको थाउजेंड निट्स का देखने के लिए मिलेगा।
पीक ब्राइटनेस इसलिए बताया नहीं गया, शायद यहाँ पर एच डी आर कंटेंट यूट्यूब में भी ये सपोर्ट नहीं करता है। जैसे एच डी आर वीडियो चलाने जाओगे तो वहाँ पर वो ऑप्शन तो दिखाता है, बट जैसे करोगे तो क्वालिटी डाउन हो जाएगा, फोर एटी पी में चला जाएगा। बट नॉर्मल फोर के वीडियो आप चला सकते हैं। मैंने नेटफ्लिक्स में भी चेक किया है तो नेटफ्लिक्स में भी आपको जो है एच डी आर का सर्टिफिकेशन देखने के लिए नहीं मिलता है। बट नॉर्मल अगर मैं डिस्प्ले की बात करूँ तो यहाँ पर आउटडोर विजिबिलिटी इनफ देखने के लिए मिलती है। ये same almost S twenty three fan edition जैसा ही मुझे फील होता है आउटडोर विजिबिलिटी के मामले में। एंड यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी आपको सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है, सैमसंग का सुपर एमोलेड डिस्प्ले है तो आपको अच्छी क्वालिटी देखने के लिए मिल जाती है। जितना भी मीडिया मैंने कंज्यूम किया विद द स्टीरियो स्पीकर्स अच्छा परफॉर्मेंस है। यहाँ पर ऊपर का जो स्पीकर है वो थोड़ा सा कम है, नीचे का ज़्यादा है, बट यहाँ पर डुअल स्टीरियो स्पीकर की परफॉर्मेंस भाई अच्छी है। तो यहाँ पर अच्छा मीडिया कंज्यूम जितना भी मैंने किया मुझे तो बहुत मज़ा आया। तो डिस्प्ले में ये आप इंजॉय करने वाले हैं। अगर कंटेंट ज़्यादा कंज्यूम करना है आपको अच्छा डिस्प्ले चाहिए, अच्छा स्टीरियो स्पीकर का एक्सपीरियंस, मूवीज़ वगैरह देखो, सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर्स का बैटरी है, आराम से आप जो यूज़ कर सकते हैं। डिस्प्ले का जो प्रोटेक्शन है वो मैं पहले बता चुका हूँ, तो गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस देखने के लिए मिलता है। इस प्राइस रेंज में कोई भी डिवाइस वो नहीं दे रहा है। खाली एक पोको एक्स सिक्स है जो अंडर फिफ्टीन के आपको ऑफर्स वगैरह लगा के मिलता है, वहाँ पर गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट है, बट यहाँ पर ये विक्टस प्लस ये ज़्यादा महंगा है। नेक्स्ट हम प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको एक्सिनोस मिलता है, एक्सिनोस थर्टीन एटी आपको देखने के लिए मिलता है। एंड अगर मैं स्कोर्स वगैरह बताऊँ तो डिसेंट है, सिक्स लाख के आसपास आपको एन टू टू देखने के लिए मिलता है। एन टू टू का लाइट वर्जन चलता है इसका, जो फुल फ्लेज वर्जन नहीं चलता है इस वाले डिवाइस में। गीकबेंच सिक्स का स्कोर आप देख सकते हैं, ये भी डिसेंट है। इवन मैंने सीपीयू थ्रॉटलिंग करा पंद्रह मिनट के लिए फिफ्टी थ्रेड्स का। तो यहाँ पर येलो लाइन्स है, एक दो आपको रेड लाइन्स भी देखने के लिए मिलेंगे। एंड जो एवरेज जिप स्कोर है वो ढाई लाख के आसपास एंड ऑलमोस्ट तीन लाख के आसपास का मैक्सिमम जिप स्कोर जाता है। तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से पावर अच्छी है एंड बहुत ज़्यादा थ्रॉटलिंग इशू देखने के लिए नहीं मिली, गर्म भी नहीं हुआ, सेटअप के टाइम भी ज़्यादा गर्म नहीं हुआ, हल्का वार्म फील हुआ। मैंने यहाँ पर लगातार एक घंटा गेमिंग भी करा है, बहुत सारे टीडीएम मैचेस मैंने खेले यहाँ पर। एंड मैंने जो एफपीएस मीटर है उसे भी लगाने की कोशिश करी, बट एफपीएस मीटर मैंने पेड वर्जन है मेरे पास, बट ये जो है एक एरर दिखाता है एंड बहुत ज़्यादा लैग करता है। जो जो एफपीएस मीटर वाला जो मेरा ऐप है वो दूसरे डिवाइसेस मैंने ऐसा कभी नहीं देखा कि ये लैग वगैरह करता है। बट एफपीएस मीटर के साथ आप देख सकते हैं जो स्टेबिलिटी है वो फिफ्टी एफपीएस के आसपास के मान के चलिए, ऑलरेडी फिफ्टी फोर का आपको दिखा रहा है यहाँ पर, बट ये ड्रॉप करता है। मैं टीडीएम की बात कर रहा हूँ, टीडीएम में ही ये जो है फिफ्टी, फिफ्टी फोर ऐसा ड्रॉप कर जाता है। एंड अगर आप सीरियस गेमिंग करना चाहते हो तो ये नहीं है। कैजुअल गेमिंग के लिए इवन मैंने देखा है कि नॉर्मल सैमसंग के जो स्मार्टफोन है तीसरे टीडीएम मैचेस में ही आपको बहुत ज़्यादा गंदा लैग देखने के लिए मिलता था, बट यहाँ पर मैंने लगातार पाँच छः टीडीएम मैचेस खेले हैं, बट गंदा लैग यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलता। तो यहाँ पर ये प्रोसेसर मुझे पसंद आया, बट मुझे एक दिक्कत लगती है जब एक्सिनोस की बात आती है। तो यहाँ पर मैंने जब एस ट्वेंटी थ्री फैन एडिशन का मैंने वीडियो बनाया था वहाँ पर भी मैंने कहा था कि नेटवर्क लैग एज सच बहुत ज़्यादा नहीं है, बट अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे आपको एक डीले देखने के लिए मिलता है। जब आप कुछ सोशल मीडिया ऐप को यूज़ करते हैं, जैसे आप ट्विटर एंड इंस्टाग्राम में जब आप यूज़ करते हैं तो वहाँ पर फीड को रिफ्रेश होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, वो डीले आपको महसूस होगा। एंड मैंने फाइव जी एंड फोर जी का स्विच भी देखा, नॉर्मल मैं घर पे मेरे फाइव जी के यहाँ पर जो स्ट्रेंथ है वो अच्छा देखने के लिए मिलता है, तो घर में फाइव जी कॉन्स्टेंट देखने के लिए मिला। जैसे मैं आउटडोर गया एक जगह पे जहाँ पर फाइव जी थोड़ा सा स्ट्रेंथ उसका कम था, बट मेरे आईफोन में फाइव जी नेटवर्क दिखा रहा था एंड यहाँ पर ये फोर जी में स्विच कर गया था। फ्लाइट मोड ऑन करके भी कोशिश करी, बट ये फिर से फाइव जी में वापस नहीं आया। एंड मैं अभी ट्रैवल नहीं कर रहा हूँ, अभी नवरात्रि चले, मेरा छुट्टी है, तो अभी जैसे मैं ट्रेन में ट्रैवल करूँगा पाँच छः घंटे के लिए तब और भी ज़्यादा पता चलेगा कि कैसा फाइव जी फोर जी में स्विच देखने के लिए मिलता है। बट घर के आसपास अगर नेटवर्क की स्ट्रेंथ अच्छी है तो ये ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगा। बट आप ऐसे जगह पे रहते हो जहाँ पर जियो का, एयरटेल का या वोडा का स्ट्रेंथ थोड़ा सा कम है तो ये थोड़ा सा स्ट्रगल करेगा। फाइव जी को पकड़ के रखने में आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। वैसे normal day to day task में दिक्कत नहीं आई है। छः जी बी रैम वाला वेरियंट है, एट जी बी लेंगे तो थोड़ा और भी आपको स्मूथ एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलेगा। बहुत जल्दी जल्दी में सब काम करने जाओगे, मल्टीटास्किंग बहुत जल्दी में करोगे तो आपको दिखेगा कि थोड़ा सा अटकेगा, बट नॉर्मल ये अटकता नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है, वो अंडर फिफ्टीन के सारे डिवाइसेस लेते हैं। तो नॉर्मली मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आया। थोड़ा बहुत जिटर इधर उधर देखने के लिए मिलेगा यूआई में, जो कि परफेक्टली नॉर्मल है, वहाँ पर मुझे कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट हम सॉफ्टवेयर के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर कोई कोर वर्जन नहीं है वन यूआई का, एंड यहाँ पर चार साल का मेजर एंड्रॉइड अपडेट एंड पाँच साल का सिक्योरिटी पैच का यहाँ पर प्रॉमिस है। एंड वन यूआई 6.1 का आपको यहाँ पर वर्जन देखने के लिए मिल जाता है। गुड लॉक के मॉड्यूल्स आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे, बट सैमसंग पास मिल जाएगा, सैमसंग पे, सैमसंग वॉलेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एनएफसी है तो आप जो है टैप टू पे वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा इस प्राइस रेंज के हिसाब से। एंड नॉक्स की सिक्योरिटी आपको देखने के लिए मिलती है। एंड गैलेक्सी एआई के कुछ फीचर्स नहीं है, ट्रांसक्रिप्ट असिस्ट देखने के लिए मिलता है, लाइव ट्रांसक्रिप्ट देखने के लिए मिलता है, बट गैलेक्सी जो एआई के जो फीचर जो गैलरी में वगैरह देखने के लिए मिलता है, जो इमेज इरेजर वगैरह, ये सारे ऑप्शंस आपको कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो गैलेक्सी एआई का कोई भी टॉगल नहीं है, जैसे कि S twenty three fan edition में हमने देखा था या एस ट्वेंटी थ्री में देखने के लिए मिला था, वो होगा भी नहीं। बट अच्छा है कि कोर वर्जन नहीं दिया है, तो आपको अच्छे अपडेट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड जो प्रॉमिस भी है वो बहुत लंबा देखने के लिए मिल रहा है, तो फोर प्लस फाइव ईयर्स का अपडेट साइकिल है अंडर फिफ्टीन के वाला डिवाइस में। तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग आप सॉर्टेड हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। नेक्स्ट हम कैमरे के रिगार्डिंग बात करते हैं, तो कैमरा यहाँ पर बहुत ज़्यादा तगड़ा देखने के लिए मिलता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन सेंसर है ओआईएस के साथ, एट मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड मिल रहा है। अंडर फिफ्टीन के बहुत सारे डिवाइस में अल्ट्रा वाइड नहीं मिलता, यहाँ पर है टू मेगापिक्सल का एक बेकार का डाला हुआ है। फ्रंट में आपको थर्टीन मेगापिक्सल का सेंसर देखने के लिए मिलता है। एंड अगर आप खाली कैमरा के लिए स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं अंडर फिफ्टीन के अच्छे कैमरास आपको चाहिए, आप ये वाला डिवाइस परचेस कर लो। C M F phone one से भी बेटर कैमरास आपको देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि फ्रंट से भाई फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाता है एंड उसकी क्वालिटी अच्छी है। एक्सपोजर कंट्रोल मैंने देखा, मैंने बैकलाइट सिचुएशन में डायरेक्ट सनलाइट पे लेने की कोशिश करी एंड जो यहाँ पर फोकस हंटिंग का कोई इशू नहीं है, तो फोकस का जब ट्रांजिशन होता है तो ट्रांजिशन बहुत ज़्यादा स्मूथ देखने के लिए मिलता है एंड कोई भी दिक्कत मुझे नहीं लगी। फ्रंट कैमरा इमेजेस मैं तो ब्लॉगिंग के लिए भी आपको रिकमेंड कर सकता हूँ इस प्राइस रेंज के हिसाब से। एंड क्योंकि यहाँ पर कोई थ्री पॉइंट फाइव एम का गड्ढा नहीं है, तो अगर आपको वायरलेस माइक्रोफोन भी लगा के व्लॉगिंग करना है तो भी कर सकते हो। बोया का एक वायरलेस माइक्रोफोन आता है, वो यहाँ पर चल जाएगा। रियर से भी मैंने वीडियो रिकॉर्डिंग किया, वहाँ पर भी फोर के का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। स्टेबिलिटी बहुत तगड़ी देखने के लिए मिलती है, इवन फ्रंट से भी स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है। फ्रंट से एक दिक्कत आती है कि बहुत ज़्यादा फ्रंट में वाइड नहीं है, आपको हाथ को बहुत ज़्यादा स्ट्रेच करना पड़ेगा, बट जो स्टेबिलिटी जो rear camera and front camera में देखने के लिए मिलता है वीडियो रिकॉर्डिंग में बहुत तगड़ा देखने के लिए मिलता है। कुछ इमेजेस भी मैंने लिए, नेचुरल कलर ये प्रोड्यूस करता है, रेड कलर को थोड़ा सा ब्लीड करता है। पोर्ट्रेट में टू एक्स का ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलता है, वन एक्स में ही आपको पोर्ट्रेट लेना पड़ेगा। अगर टू एक्स का होता तो बहुत तगड़ा होता, बट कुछ पोर्ट्रेट्स आप देख सकते हैं यहाँ पर एज डिटेक्शन है, थोड़ा सा हिट एंड मिस भी होता है, बट अच्छे पोर्ट्रेट्स लेता है, कलर्स अच्छे ले रहा है, नॉर्मल एच डी आर की परफॉर्मेंस भी अच्छी है। बहुत ज़्यादा डिटेलिंग वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा, बट डिसेंट है। इस प्राइस रेंज में कोई अल्ट्रा वाइड भी नहीं देता है। फ्रंट कैमरा इमेजेस मुझे बहुत अच्छे लगे, तगड़े पोर्ट्रेट्स ये ले रहा है फ्रंट कैमरा से। Front camera I think best है अंडर 15 के ये सबसे ज़्यादा बेस्ट फ्रंट कैमरा इमेजेस ये प्रोड्यूस करके देगा। तो M35 मैं कैमरा के लिए 100% आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा जितना भी मैंने इसके साथ अभी तक खेला है, और भी बहुत सारे इमेजेस मैं शेयर करने वाला हूँ कैमरे के रिगार्डिंग, हम डिटेल में और भी बात करने वाले हैं, तो एक और वीडियो आएगी कैमरे के रिगार्डिंग, तो आप डेफिनेटली सब्सक्राइब करके रखना। नेक्स्ट हम बैटरी लाइफ के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर्स की बैटरी है, तो यहाँ पर बैटरी को लेकर भाई कोई टेंशन देखने के लिए नहीं मिलता है। S twenty three fan edition, S twenty three, यहाँ पर बैटरी लाइफ अच्छा देखने के लिए नहीं मिलता है। ये भाई सात से आठ घंटे का नॉर्मल अगर यूज़ है आपका, आराम से आपको स्क्रीन ऑन टाइम दे देगा। हेवी यूज़ भी करोगे तो आराम से छः घंटे का आपको स्क्रीन ऑन टाइम मिलना चाहिए, तो एक से डेढ़ दिन का आपको बैकअप देखने के लिए मिलेगा। अब जो चार्जिंग टाइम है वो आपको थोड़ा सा लंबा देखने के लिए मिलेगा, डेढ़ घंटे का ऊपर ही देखने के लिए मिलेगा। पच्चीस वाट का अगर चार्जर यूज़ करोगे तब भी आपको देखने के लिए मिलेगा, बट जो बैटरी बैकअप है आपको बहुत सही देखने के लिए मिलता है। तो अगर मैं इनिशियल इंप्रेशन की बात करूँ, तगड़ा डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है, खाली फोर के का सपोर्ट, एच डी आर का सपोर्ट नहीं है, कोई भी एच डी आर कंटेंट नहीं देख पाओगे। जो भी लोग एच डी आर कंटेंट देखते हैं ये थोड़ा सा दूर रहना इस वाले डिवाइस से, बट अंडर फिफ्टीन के अच्छे ऑप्शंस भी तो नहीं है। बिल्ड क्वालिटी भी मुझे सही लगी, गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस का सपोर्ट है, तगड़े कैमराज आपको देखने के लिए मिल रहा है, सॉफ्टवेयर बहुत तगड़ा है, बैटरी बैकअप बहुत तगड़ा है, खाली चार्जर नहीं है एंड चार्जिंग स्पीड थोड़ा सा ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। एक्सेसरीज का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। इतना ही था इस वाले वीडियो में, लाइक से सब्सक्राइब, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।